Hello everyone, this is boy Badal, second year MBBS student, MGM medical college Jamshedpur. और आज आपका Jharkhand state counselling का ये नोटिफिकेशन आया है, ठीक है। ये पाँच पेज का एक पीडीएफ है जिसमें सब कुछ एक्सप्लेन किया गया है कि आपका रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट होगा, ठीक है, रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट होगा, कब चॉइस फिलिंग होगा, प्रॉपर shedule जो है आपका सारे राउंड्स का, ठीक है। एक एक करके मैं डिस्कस कर रहा हूँ सारे राउंड का। आप यहाँ देख सकते हैं, फर्स्ट राउंड का प्रॉपर shedule यहाँ पे है, सेकेंड राउंड का shedule है, थर्ड राउंड का, स्ट्रे वैकेंसी राउंड का, सारे राउंड्स के shedule प्रॉपर डिस्कस किए हुए हैं। उसके बाद आपका counselling फ़ी कितना लगेगा वो डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो ये वाला पीडीएफ आप JCECEB के आप ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर मेरे टेलीग्राम चैनल से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे पिन कमेंट में मिल जाएगा, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं, ठीक है। और अगर counselling से रिलेटेड आपको किसी भी टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है और आप पर्सनलाइज counselling चाह रहे हैं, पेड counselling, तो आप मुझे डीएम कर सकते हो, ठीक है, या मुझे मेल कर सकते हो, मैं आपको कांटेक्ट करूँगा। ओके, तो अब इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये Jharkhand combined entrance competition examination board JCECEB का ये तुम्हारा ये है, एज क्राइटेरिया, एजुकेशन क्राइटेरिया, ये सब आप पढ़ लोगे आराम से। आप अगर नीट के लिए एलिजिबल हो तो इसके लिए भी एलिजिबल हो, ठीक है। यहाँ पे रिजर्वेशन का caste basis, reservation on caste basis discuss है। Jharkhand में ओबीसी को बीसी वन और बीसी टू में डिवाइड किया गया है, तो यहाँ पे डिस्कस है किस फॉर्मेट में आपका कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा वो भी डिस्कस्ड है, ठीक है। तो आप यहाँ से देख लोगे, ठीक है। बस वही है कि देखो बी सी वन या बी सी टू आप हो, मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, बी सी वन या बी सी टू आप हो तो candidate will be valid only if he or she does not belong to creamy layer, मतलब नॉन क्रीमी लेयर से आप बिलोंग करने चाहिए, नॉन क्रीमी लेयर से आप बिलोंग करने चाहिए, तभी आप रिजर्वेशन का फ़ायदा उठा पाओगे ओबीसी अगर हो तो, ठीक है। ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन की क्या क्राइटेरिया है वो यहाँ पे मेंशन है, ठीक है, कि इनकम इतना कम होना चाहिए, वो सब पॉसिबिलिटीज़ होता है, उसका क्राइटेरिया होता है, ठीक है। और आपके पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट तभी बनेगा जब आप उस सारे क्राइटेरिया को फुलफिल करोगे, ठीक है। उसके बाद reservation for personal with person with disabilities यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। उसके बाद tribal group ST and SC का यहाँ पे मेंशन है, कैसे आपको ये होगा। अब shedule डिस्कस करते हैं। देखो, online application form submission tenth अगस्त से स्टार्ट होगा, सेवनटीन अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक, ठीक है। आज जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो नाइन्थ अगस्त है, ठीक है, मतलब कल से स्टार्ट होगा आपका counselling, ठीक है। एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है, रजिस्ट्रेशन होगा।
ओके, तो रजिस्ट्रेशन आपका स्टार्ट हो रहा है। देखो यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन, ठीक है, रजिस्ट्रेशन का फॉर्म फिलअप होगा आपका 10 अगस्त से 17 अगस्त तक, ठीक है। उसके बाद उस फॉर्म को आप एडिट कर सकते हो, अगर आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म में कुछ एडिट करना है तो 18 अगस्त को एडिट के लिए साइट ओपन होगा, ठीक है। स्टेट मेरिट लिस्ट पब्लिश होगा आपका 20 अगस्त 2024 को, ठीक है। उसके बाद ये आपका रजिस्ट्रेशन का पार्ट हुआ, ठीक है। इस रजिस्ट्रेशन का फ़ी देखो यहाँ पे मेंशन है, अगर आप general, E W S, B C one या बी सी टू हो तो आपको 500 रुपीज़ रजिस्ट्रेशन फ़ी देना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप एस सी, एस टी या फीमेल कैंडिडेट हो, किसी भी कैटेगरी के अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो तो आपको 250 लगेगा आपका रजिस्ट्रेशन फ़ी, ठीक है, या फिर जिसको आप एप्लीकेशन फ़ी बोल रहे हैं। उसके बाद जब Counselling स्टार्ट होगा, देखो यहाँ पे Counselling जब फर्स्ट राउंड का स्टार्ट होगा तो starting date of online registration and choice filling, मतलब जो चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगा आपका, ठीक है, वो ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त 2024 को चॉइस फिलिंग होगा। Last date of choice filling आपका ट्वेंटी सिक्स अगस्त को है, ठीक है। आप ये पूरा देख सकते हो। एडिट करने का ऑप्शन देगा, अगर आपको चॉइस ऊपर नीचे कुछ करना है, जो भी आप चॉइस फिल करोगे ऊपर नीचे कुछ करना है तो 27 को है। और सीट अलॉटमेंट या फिर आपका अलॉटमेंट लेटर जो आएगा, ठीक है, वो 29 से फाइव, ट्वेंटी नाइन अगस्त से 5 सितंबर तक आएगा, ठीक है। और फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और जो एडमिशन का प्रोसेस है वो 30 अगस्त से फाइव अगस्त, फाइव सितंबर तक कंप्लीट होगा। तो ये फर्स्ट राउंड का कौन पूरा shedule था। सेकेंड राउंड का shedule यहाँ पे मेंशन है, आप आराम से देख सकते हो, ठीक है। ये आपका थर्ड राउंड का shedule है और ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड का। वन थिंग पहले क्या होता था, और देखो ये यहाँ पे वो जो एक, एक मिनट, यहाँ पे जो आपका फ़ी लग रहा है ना, ये रजिस्ट्रेशन फ़ी लग रहा है, ये सबको कराना ही है, ठीक है। अगर आपको मेरिट लिस्ट में अपना नाम चाहिए तो रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और ये 500 या 250 अकॉर्डिंग टू you देना पड़ेगा। उसके बाद Counselling में, मतलब आप जब चॉइस फिल करोगे, जब आप चॉइस फिल करोगे तो फिर ये वाला फ़ी Counselling फ़ी आपको देना पड़ेगा, जो कि general, E W S, B C one और बी सी टू के लिए थाउजेंड रुपीज़ है, एस सी, एस टी और फीमेल कैंडिडेट के लिए 500 है और दिव्यांग के लिए 500 है, ठीक है। ये हो गया। इसके अलावा इस बार से आपका सिक्योरिटी मनी भी लग रहा है। पहले सिर्फ और सिर्फ एमसीसी के Counselling में सिक्योरिटी मनी लगता था, Jharkhand की Counselling में सिक्योरिटी, सिक्योरिटी मनी नहीं लगता था। लेकिन इस बार से अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए अप्लाई कर रहे हो और आप अनरिजर्व या ई डब्ल्यू एस हो तो 20,000 रुपीज़ आपको सिक्योरिटी मनी लगेगा। अगर आप S C, S T, O B C या पी डब्ल्यू डी हो तो 10,000 आपका सिक्योरिटी मनी लगेगा, ठीक है। अगर आप डीम्ड या प्राइवेट के लिए कर रहे हो तो मेडिकल कॉलेज के लिए 2 लाख और डेंटल कॉलेज के लिए 1 लाख, ठीक है। या फिर आप दोनों के लिए अप्लाई कर रहे हो, गवर्नमेंट या प्राइवेट दोनों के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फिर वही क्राइटेरिया है, मेडिकल कॉलेज के लिए 2 लाख और डेंटल कॉलेज के लिए 1 लाख, ठीक है। और स्ट्रे वैकेंसी और मॉपअप के लिए अलग से तुम्हारा फाइव फिफ्टी थाउजेंड लगेगा। उसके बाद एक चीज़, ये वाला जो पार्ट है ना, जो पॉइंट नंबर सेवनटीन बी और सी है, इसमें जो मेंशन है वो मैं समझा रहा हूँ कि आप अगर सीट छोड़ते हो, मतलब आपको सेकेंड राउंड में सीट अलॉट हुआ और आपने एडमिशन नहीं लिया, तो आपका ये जो सिक्योरिटी मनी है वो जब्त हो जाएगा, ठीक है। अगर आप फर्स्ट राउंड में एडमिशन नहीं लेते हो, ठीक है, तो आपका जब्त नहीं होगा। अगर आप सेकेंड राउंड के लिए जाते हो, फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज आपका अलॉट हुआ है और आप एडमिशन नहीं लेते हो, सेकेंड राउंड के लिए जाते हो और सेकेंड राउंड में ले लेते हो एडमिशन, तो आपका ये जो सिक्योरिटी मनी है वो उसी अकाउंट में वापस आ जाएगा जहाँ से पेमेंट किया हो। अब एक चीज़ मैं यहाँ पे समझाना चाह रहा हूँ कि कभी भी अगर तुम सिक्योरिटी मनी पे कर रहे हो तो कभी भी कैफ़े वाले के अकाउंट से पे मत करना, ठीक है। ये इशूज़ ने तो आप, आपको बाद में आएगा। कैफ़े वाले के अकाउंट से कभी पे मत करना। कैफ़े वाले को बोलना कि मेरे क्रेडिट कार्ड या मेरे डेबिट कार्ड या मेरे यूपीआई से पेमेंट करो, क्योंकि जब वो दो तीन मंथ बाद जब आप कॉलेज चले जाओगे, तीन चार मंथ हो जाएगा, ठीक है, तो उसके बाद आपका ये सिक्योरिटी मनी वापस आएगा। और अगर आपने जहाँ से आप पेमेंट किए हो वहीं वापस आएगा, ठीक है। और अगर आप कैफ़े वाले के अकाउंट से किए हुए रहोगे उसके पास आएगा, वो आपको बताएगा नहीं, ये पैसा रख लेगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, ठीक है। Counselling से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। तब तक के लिए tata bye, see you again.